चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। जन्म कुंडली में कब कौन सा ग्रह किस राशि में नीच का होता है और नीच का ग्रह क्या प्रतिफल देता है, प्रायः वैसे वर्तमान में 50% से ज्यादा लोग जानते हैं किस राशि में ग्रह नीच का होता है, किस राशि में ग्रह उच्च का होता है, किंतु जो दर्शक नहीं जानते हैं उनके लिए हम यह वीडियो दे रहे हैं और आपके साथ ये बांट रहे हैं वीडियो ताकि आपको पता चल सके किस राशि में कौन सा ग्रह नीच का होता है और किस राशि में कौन सा ग्रह उच्च का होता है। इसी तरह से संबंधित बहुत सारे ज्योतिष के सूत्रात्मक जो विस्तृत सूत्र जो परिशिष्ट है वो आपको आने वाले वीडियो में देते रहेंगे। अगर आपको ज्योतिष से जरा सा भी इंटरेस्ट है तो आप जरूर पूरा वीडियो ध्यानपूर्वक देखेंगे और जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये हमारे काम का है। आइए देखते हैं कौन सा ग्रह किसमें नीच होता है। मैं वैसे मौखिक रूप से पहले बता दूं, मेष राशि में सूर्य उच्च का होता है, वहीं तुला राशि में सूर्य नीच का हो जाता है। वृष राशि में चंद्रमा उच्च का होता है और वृश्चिक राशि में चंद्रमा नीच का हो जाता है। इसी प्रकार से मंगल मकर राशि में उच्च का होता है और कर्क राशि में नीच का हो जाता है। बुध यदि देखें तो मीन राशि में नीच का हो जाता है। बुध की अपनी राशि मिथुन एवं तुला है, इसलिए बुध का प्रभाव कन्या राशि में प्रबुद्ध रहता है, उच्च रहता है। देवगुरु बृहस्पति अगर कर्क राशि में उच्च के होंगे तो ठीक सातवीं राशि में यानी मकर राशि में नीच के हो जाएंगे। शुक्र मीन राशि में उच्च के होंगे, वहीं कन्या राशि में नीच के हो जाएंगे। शनि तुला राशि में उच्च के होंगे, वहीं मेष राशि में नीच के हो जाएंगे। राहु और केतु के बारे में इनकी कोई अपनी राशि नहीं है, किंतु राहु वृष राशि में उच्च के होते हैं, वृश्चिक राशि में नीच के होते हैं। वहीं केतु वृश्चिक में उच्च के होते हैं और राहु नीच के वहां वृष में नीच के हो जाते हैं। ठीक इसी भांति से आगे बहुत सारे ग्रहों के बारे में जितनी चर्चा है वो जैसे नेपच्यून, प्लूटो, यूरेनस, इनका कोई अस्तित्व फिलहाल तो हमारे वर्तमान ज्योतिषियों ने भले ले लिया, लेकिन इससे पूर्व नहीं था और ना ही राहु केतु का कोई वर्चस्व था। छाया ग्रह माना गया इनको। तो जो विशिष्ट ग्रह हैं वो शनि पर्यंत ही हैं। तो आइए हम एक कोष्टक के माध्यम से भी आपको बता देते हैं उच्च नीच की यह प्रणाली, ताकि आपको समझने में दिक्कत ना आए। अब देखिए, मैं यहां मेष लग्न बैठा देता हूं, ठीक है, ठीक वृष और ये मिथुन और ये कर्क, ये सिंह, ये कन्या, ये तुला। ऐसे अगर आपको समझाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये वृश्चिक और ये धनु तथा ये मकर, ये हो गई कुंभ, ये हो गई मीन। ठीक है, अब यहां हम उच्च नीच आपको बता देते हैं। क्या करेंगे, आप इनको नोट कर लीजिए अपने कागज पे, अगर आप ज्योतिष सीख रहे हैं तो, अन्यथा तो आपको कोई जरूरत नहीं है नोट करने की, वीडियो ही आप पुनः पुनः देख लोगे तो पता लग जाएगा। ये विषय तो अभी हमने उच्च नीच के बारे में बताना, इसके बावजूद भी आपको ज्योतिष के अनेक ऐसे सूत्रात्मक विषय दूंगा जो आपको ज्योतिष में काफी कुछ आगे बढ़ाने में सहायता करेंगे। अब देखिए, सूर्य यहां पर हम बैठा देते हैं, ये मेष राशि में सूर्य नीच का हो, उच्च का हो गया। ठीक उसके अपोजिट यहां आ जाएं, यहां तुला में सूर्य नीच के हो गए, ये नीच ये उच्च, अथवा हम आपको रा, उच्च राशि पर बिठा देते हैं और सातवें प्रत्येक ग्रह नीच का हो जाता है, आप अनुमान लगा लीजिएगा। जैसे चंद्रमा वृष में उच्च का है, ठीक सातवें एक दो तीन चार पांच छह सात, यहां पर नीच हो जाते, ठीक है, ये नीच हो गए, वृश्चिक में होंगे तो नीच के हो जाएंगे। इसी प्रकार मंगल यहां पर उच्च के होते हैं और यहां पर नीच के हो जाते हैं मंगल कर्क में। बुध यहां पर अगर उच्च के हैं तो यहां पर नीच के हो जाते हैं मीन में।
बृहस्पति, पुनः मैं बताऊंगा आपको, बृहस्पति यहां पर कर्क में उच्च के हो जाते हैं और यहां पर नीच के हो जाते हैं बृहस्पति। ठीक, शुक्र यहां पर उच्च के होंगे और राहु यहां पर, ए, यहां पर शुक्र नीच के हो जाएंगे। ठीक सातवें, जहां से जो ग्रह उच्च का होता है ठीक उसके साथ में नीच का हो जाता है। ठीक है, शनि यहां पर, यहां पर शनि उच्च के होंगे तुला में और यहां पर शनि नीच के हो जाएंगे। ठीक है, मतलब ठीक जो ग्रह उच्च का होगा जहां से ठीक उसके सामने से सातवें में आकर के वो नीच का हो जाएगा। यह है उदाहरण के लिए आपको चार्ट दिया। अब उच्च नीच ग्रह तो आपको याद हो गया होगा और आपको सरल भी हो जाएगा इससे। इसके बाद कोई ग्रह कब अस्त होता है, कोई ग्रह कब वक्री होता है, कोई ग्रह कब शत्रु और मित्र होता है, इसके सूत्र भी हम आपको सनह सनह क्रमशः एक एक वीडियो में समझाएंगे। एक ही वीडियो में बहुत सारी चीजें शायद आप समझने में लंबा टाइम लगे, बोर हो जाओ, तो इसमें इस तरीके से समझेंगे। वैसे सूर्य के निकट, अत्यंत निकट जो ग्रह जाता है वह अस्त हो जाता है, इतना आप समझ लीजिए। जैसे बहुत बड़ा प्रकाश पुंज हो, बहुत बड़ा एक 2000 वाट का कोई ट्यूबलाइट या बल्ब जल रहा हो, वहां पर जाकर के कोई भी जो छोटा स्तर का चिराग है, दीपक है, उसका अस्तित्व खत्म हो जाता है, दिखाई नहीं पड़ता। ठीक उसी भांति से सूर्य के पास, क्योंकि सूर्य प्रज्वलित विशिष्ट रूप से प्रकाश देने वाले, तो वहां जो जाएगा वो अस्त हो जाएगा। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप। इसके बाद हम पुनः आपको अगले वीडियो में कुछ और।